नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो फेस्टिवल सीजन बिल्कुल स्टार्ट होने वाला है और बहुत ही लंबे समय तक रहेगा। हमारे देश का सबसे बड़ा ये फेस्टिवल है, त्यौहार है। तो इसके लिए बहुत सारे लोग पैसे बचा के रखते हैं कि डिस्काउंट मिलेगा, बहुत सारी कंपनियां डिस्काउंट ऑफर करेंगी। बिग बिलियन डे भी है फ्लिपकार्ट का, इसके अलावा अमेजन का भी बहुत सारा डिस्काउंटिंग ऑफर चल रहा है या आएगा और भी ज़्यादा। दिवाली का सीजन भी आने वाला है, तो बहुत सारे लोग पैसे बचा के रखते हैं कि मुझे स्मार्टफोन लेना है, डेस्कटॉप लेना है, लैपटॉप लेना है या कोई इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट लेना है। तो बहुत सारी कन्फ्यूजन बनी होती है कि कौन सा स्मार्टफोन लें, कौन सा डेस्कटॉप लें या कौन सा लैपटॉप लें। इसी के बारे में सारे डिटेल बताने वाला हूं। तो आज मैं बताऊंगा कि टॉप के वो पांच फ़ोन या टॉप के वो बेस्ट फ़ोन आपके कौन से होंगे जो बीस हज़ार रुपये के आसपास मिलेंगे। इसी के बारे में आज सारा डिटेल बताऊंगा आपको। तो आपका काम आसान करने के लिए मैंने पांच बेस्ट फ़ोन तैयार कर लिया है और ये अंडर ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है। और इसको मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, design and display, performance, camera, battery और वैल्यू फॉर मनी को लेकर सारी चीज़ें बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आगे क्या क्या है। तो हमारे लिस्ट में पांचवें नंबर पे जो फ़ोन है बहुत बढ़िया फ़ोन है। लॉन्च हुए थोड़ा सा समय हो गया, लेकिन इसके अंदर में पॉपअप कैमरा है जो मुझे बहुत पसंद आता है। इसकी Design और लुक भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। और ये है मोटोरोला वन फ्यूजन प्लस, कमाल का फ़ोन है दोस्तों। इसके अंदर में आपको सबसे बड़ी चीज़ मुझे अच्छी लगती है कि इसके अंदर में आपको स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी processor मिल जाता है। कैमरा की क्या कहने, कैमरा तो एक कमाल है। इसमें इतने अच्छे अच्छे फीचर्स हैं, आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है। अनबॉक्सिंग और रिव्यू भी करा था तो उसका मैंने आई बटन में लिंक दे दिया है, तो आप वहां पे जाकर देख सकते हैं। इसमें जो सबसे मुझे पॉजिटिव पॉइंट लगता है इसके अंदर में वो है कैमरा फीचर्स। इसमें आपको बहुत सारे कैमरा फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाता है, वीडियो स्टेबलाइजेशन मिल जाता है और इसके अंदर में बहुत सारे आपको प्रो फीचर्स मिल जाते हैं। और जो सेल्फी कैमरा है वो कमाल का है, 16 मेगापिक्सल का है सिंगल कैमरा, लेकिन वो पॉपअप है और ये पॉपअप Design मुझे बहुत अच्छा लगता है और प्रॉपरली ये काम करता है, स्मूथनेस के साथ में अप एंड डाउन करता है। और बैटरी के बारे में जहाँ तक बात करता हूँ तो बैटरी इसकी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है और फास्ट चार्जर भी मिल जाता है अठारह वाट का, लेकिन तो मुझे लगता है अठारह वाट फास्ट चार्जिंग थोड़ी सी छोटी है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के हिसाब से, इसलिए जब आप चार्ज करते हैं फुल तो बहुत समय लगता है अठारह वाट फास्ट चार्जिंग की वजह से। मुझे लगता है थोड़ा सा बेटर होना चाहिए था। और जो मैं आपको पाँचों स्मार्टफोन बता रहा हूँ उसमें सबसे सस्ता फ़ोन है, सत्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये इसकी प्राइस है और इसमें छः जी बी रैम है और एक सौ अट्ठाईस जी बी रोम का एक सिंगल मॉडल ही आता है, बाकी दो कलर अलग अलग आते हैं। वैसे फ़ोन मुझे बहुत पसंद है, इसीलिए मैंने इसको पाँचवें नंबर पर रखा है। अब बात करते हैं चौथे नंबर पे कौन सा फ़ोन है। चौथे नंबर पे जो फ़ोन है बिल्कुल अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है और बहुत ही एग्रेसिव प्राइस है। मतलब प्राइस के मामले में बिल्कुल थोड़ा सा मार्केट को इसने हिला दिया है थोड़ा सा, लेकिन नो डाउट फ़ोन बहुत बढ़िया है और मैंने इसको चौथे नंबर पे इसलिए रखा है। थोड़ी सी इसमें कुछ कमियां हैं, वो भी मैं आपको सारा डिटेल आगे बताऊंगा। तो चौथे नंबर पे है none other than Poco X three. बहुत बढ़िया फ़ोन है दोस्तों और इसकी जो सबसे खास बात है कि स्क्रीन साइज इसकी 6.67 इंच की स्क्रीन है जो बड़ी है गेम खेलने के हिसाब से।
और जो इसके अंदर में जो एक बड़ी बात है वो है seven thirty two G processor. कमाल का सुपर फास्ट processor है ये पांचों फ़ोन के अंदर में जो मैं आपको बता रहा हूँ। और इसके अंदर में खास बात और है कि अगर गेमिंग के लिए अगर आप फ़ोन लेना चाहते हैं तो आपको बहुत सूट करेगा। इसके अंदर में आपको 120 हर्ट्ज का स्मूथ रिफ्रेश रेट मिल जाता है। मतलब अगर आप गेम खेलना पसंद करते हैं तो मुझे लगता है आप बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे, चूँकि इसमें स्मूथनेस बहुत अच्छी है स्क्रीन की। स्क्रीन की साइज बड़ी होने की वजह से बहुत फ़ायदा है। और Camera तो मैं कहूँगा बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन एवरेज है। मतलब 64 मेगापिक्सल का आपको मिल जाता है क्वाड कैमरे का सेटअप, लेकिन जो माइक्रो लेंस है और जो डेप्थ लेंस है वो दो दो मेगापिक्सल का थोड़ा छोटा लगता है। तो पॉजिटिव में इसका जो सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट है processor और processor और processor. 732G का processor मिल जाता है स्नैपड्रैगन का, जो बहुत ही सुपर फास्ट है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। और बैटरी मासिव बैटरी है, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी, बहुत बड़ी बैटरी होती है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे तो इसने बिल्कुल बाजी मार लिया, लेकिन जो एक नेगेटिव पॉइंट भी है इसके अंदर में कि बल्कि है, बहुत भारी है। 225 ग्राम का फ़ोन, मतलब हाथ में लेने पे लगेगा कि आपने कोई ईंट उठा ली है। 225 ग्राम बहुत भारी होता है। लेकिन अगर आप गेम खेलना पसंद करते हैं तो गेम क्या होता है, अपने दोनों हाथों से पकड़ के गेम खेला जाता है, तो इसलिए थोड़ा सा फील नहीं होगा। लेकिन नॉर्मल यूज़ के लिए अगर एक हाथ से आप फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो बहुत भारी लगेगा, बल्कि भी लगता है चूँकि इसकी थिकनेस भी ज़्यादा है। और इसके अंदर में एक नेगेटिव और पॉइंट है, वो है Camera की जो क्वालिटी है, मुझे अच्छी नहीं लगी लेंस की, खास करके जो डेप्थ लेंस है और इसके साथ में जो मैक्रो लेंस है दो दो मेगापिक्सल का मुझे अच्छा नहीं लगा। वैसे जो फ्रंट Camera है 32 मेगापिक्सल का, उसकी क्वालिटी बहुत बेटर है, लेकिन सिंगल Camera है तो इसके लिए मैंने इसको रखा है चौथे नंबर पे। और जो इसकी जो प्राइस है, इसकी प्राइस है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, आठ जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी ROM मॉडल के साथ। यानी आप देखेंगे आठ जी बी रैम बहुत ही बढ़िया मतलब माना जा सकता है इस प्राइस रेंज में, इसलिए मैंने इसको चौथे नंबर पर रखा है। दोस्तों पोको एक्स थ्री बहुत बढ़िया फ़ोन है, अगर आपको अच्छा लगता है गेमिंग के हिसाब से तो आप ये फ़ोन ज़रूर ले लें। और जो अगला फ़ोन है जिसको मैंने रखा है तीसरे नंबर पे, आप ये समझ लीजिए पोको एक्स थ्री का जो गुरु है उस गुरु का एक चेला है, यानी पोको एक्स थ्री का जो पेरेंट कंपनी है वो शाओमी है, और शाओमी का एक और ब्रांड नेम है रेडमी। उस रेडमी के अंदर में एक फ़ोन आता है, मॉडल बहुत बढ़िया है, बहुत हिट मॉडल है, वो Redmi Note 9 Pro Max। बहुत लंबा नाम है, थोड़ा याद रखना पड़ता है, थोड़ा सा लंबा नाम होने की वजह से बहुत बार बार इसको रिपीट करना पड़ता है। एनीवे, और इसमें जो सबसे ख़ास बात जो मुझे लगती है, इसका processor भी कमाल का है, सेवन ट्वेंटी जी processor है, और इसके अंदर में भी आपको एड्रोने six one eight G P U मिल जाता है। कैमरे की क्वालिटी इसकी बहुत बढ़िया है, मतलब आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरे का सेटअप तो मिलता ही है, इसमें आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस भी मिलता है और 5 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ है मैक्रो लेंस मिल जाते हैं। और इसके अंदर में जो सबसे खास बात एक और है कि आपको फास्ट चार्जर मिल जाता है 33 वाट का, जो पोको X3 की तरह है, और बैटरी कैपेसिटी भी है पाँच हज़ार बीस मिली एम पी आवर की बैटरी है। तो ओवरऑल मैं कहूँगा ये तीसरे नंबर पे इसलिए मैंने रखा है कि इसके अंदर में जो Design है, Design मुझे बहुत बढ़िया लगा। वैसे थोड़ा हेवी ये भी है, लेकिन पोको X3 की तरह नहीं है। इसका जो वेट है 210 ग्राम है और थिकनेस भी ठीक ठाक है, मतलब एक्सेप्टेबल लिमिट पे है। और इसके अंदर में जो नेगेटिव पॉइंट मुझे लगता है, इस ये थोड़ा सा मतलब हेवी तो है, पोको X3 से कम है, लेकिन थोड़ा हेवी माना जाएगा। और जो लो लाइट फोटोग्राफी है इसकी अच्छी नहीं है, अदरवाइज जो मेन कैमरे का जो लेंस है उसकी फ़ोटोग्राफी आप लेंगे तो मज़ा आएगा, लेकिन नाइट में थोड़ी सी आपको दिक्कत हो सकती है। और ये भी आपको आठ जी बी रैम में और एक सौ अट्ठाईस जी बी ROM में मिल जाता है और इसकी जो प्राइस है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये प्राइस है। तो ये बहुत अच्छा है फ़ोन आपके लिए। अगर आप Design Display पसंद करते हैं, processor अच्छा आप पसंद करते हैं, तो मुझे लगता है आपके लिए बहुत बेटर रहेगा। और जो दूसरे नंबर पे मैंने फ़ोन रखा है उसके बारे में शायद आपको लगेगा कि मैं कुछ बायस कर रहा हूँ, बिल्कुल ऐसा नहीं है। उसका रीज़न बताता हूँ कि इस फ़ोन के अंदर में जो दूसरे नंबर पे मैंने रखा है उसके अंदर में नॉक सिक्योरिटी मिल जाता है, जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी बात लगती है, इसीलिए मैंने इसको दूसरे नंबर पर रखा है। और वो है Samsung Galaxy M thirty one S. और उसके अंदर में बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स हैं, उसमें कुछ एक दो कमियां भी हैं। जो सबसे बड़ी कमी लगती है processor, पता नहीं है सैमसंग वाले अपना processor क्यों डालना चाह रहे हैं। नाइन सिक्स डबल वन बहुत दिनों से चला आ रहा है। मुझे लगता है कि एक टाइम पे था बहुत अच्छा processor माना जाता था, लेकिन अब बहुत सारे नए नए processor आ गए और डेली लेवल पे मतलब बहुत सारे अपग्रेड भी कर रहे हैं, लेकिन सैमसंग अभी तक वहीं पे nine six double one Exynos processor पर टिका हुआ है। मुझे लगता है कि सैमसंग को यहाँ सोचने की ज़रूरत है, यहाँ पे या तो स्नैपड्रैगन processor लेकर आए या अपना ही processor बिल्कुल नए तरीके से डेवलप करे। और एक चीज़ मुझे और भी कमी लगती है इस फ़ोन के अंदर में कि जो इसका यूआई है मुझे अच्छा नहीं लगता है, यूज़र इंटरफेस थोड़ा सा लगना चाहिए, थोड़ा सा उसका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है मुझे बढ़िया लगना चाहिए। जैसे कि आपने देखा होगा वन प्लस नॉर्ड का, उसका जो ऑक्सीजन ऑपरेटिंग सिस्टम है कमाल का लगता है, मतलब क्या स्मूथनेस फीलिंग आती है। बैटरी भी आपको मिल जाती है सिक्स थाउजेंड एम एच की, तो कमाल के इसके अंदर में फीचर्स हैं। और इसके अंदर में नेगेटिव पॉइंट्स भी है। नेगेटिव पॉइंट में जो मुझे लगता है दो सबसे बड़े नेगेटिव पॉइंट है। अगर इसके अंदर में स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी जी होता है तो कमाल का हो जाता है। और एक नेगेटिव और पॉइंट है कि वीडियो स्टेबलाइजेशन इसके अंदर में आपको कैमरे में नहीं मिलता। और इसके अलावा जो सबसे पॉजिटिव पॉइंट मुझे लगता है इसकी स्क्रीन क्वालिटी, स्क्रीन क्वालिटी बहुत सुपर है, बहुत सुपर है। अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो भी हमने बनाया था, तो आप आई बटन में जाइए और देखिए, उसके अंदर में सारी डिटेल मैंने बता रखी है। और ये जो पर्टिकुलर मॉडल है ये छः जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी का, और इसकी जो प्राइस है उन्नीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये इसकी प्राइस है। तो अगर आप सैमसंग के फ़ैन हैं तो आपको ये फ़ोन बहुत पसंद आएगा और मुझे लगता है कि आप अमेज़न से ले सकते हैं। बिल्कुल अभी टाइम आ गया और शायद हो सकता है डिस्काउंटिंग में शुरू हो जाए, तो मुझे लगता है बिल्कुल सही समय है फ़ोन लेने का। अब बात करते हैं पहले नंबर पे एक फ़ोन कौन सा है। कमाल का फ़ोन है दोस्त, और अभी बिल्कुल लेटेस्ट लॉन्च हुआ है और आपको मिलेगा भी नहीं क्योंकि फ्लैश सेल में अभी भी दिख रहा है coming soon, coming soon, coming soon, पता नहीं है कब खत्म होगा कमिंग सून। एनीवे आगे बढ़ते हैं तो ये है Realme 7 Pro।
कमाल का फ़ोन है, इसकी जो Design क्वालिटी है, इसका स्क्रीन क्वालिटी है, मुझे तो बहुत बढ़िया लगा। पर्टिकुलरली जो इसका एक मॉडल है जिसका कलर कॉम्बिनेशन है, जिसके पीछे में लेदर की फिनिशिंग दे रखी है, सन किस्ट, क्या प्यारा नाम है सन किस्ट। और नो डाउट मतलब वो ऑरेंज एंड वाइट का जो कॉम्बिनेशन है बैक साइड में, मुझे बहुत बढ़िया लगा। और इसके अंदर में जो processor है 720G का processor दे रखा है। और जो सबसे पॉजिटिव पॉइंट है दोस्त, इसके अंदर में 65 वाट का फास्ट चार्जिंग, मतलब कमाल का है, सुपर है। और इसकी भी जो प्राइस है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी ROM मॉडल में मिलता है। ये उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे की जो मॉडल बता रहा हूँ, बाकी और भी दूसरे मॉडल मिलते हैं, लेकिन यहाँ से इसकी प्राइस स्टार्ट होती है। और इसके अंदर भी नेगेटिव पॉइंट है और वो है low light camera. Low light में आपको उतना मज़ा नहीं आएगा, लेकिन डे लाइट में कमाल की वीडियो निकालता है, मतलब बहुत बढ़िया फोटोग्राफी और वीडियो के लिए तो बहुत बढ़िया मुझे लगा। तो नेगेटिव इसमें अंदर में बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन पॉजिटिव ही पॉजिटिव है इसके अंदर। और उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के हिसाब से मैं कहूँगा कि बिल्कुल आप लीजिए, लेकिन अगर वो फ्लैश सेल में आराम से मिलने लगेगा तब, अदरवाइज अभी आप जाएंगे परचेस करने के लिए तो कमिंग सून का एक बहुत बड़ा सा <laughs> बोर्ड नज़र आएगा, पता नहीं ये बोर्ड कब हटेगा। एनीवे मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ दोस्तों, रियलमी को इसमें सोचना होगा। मेरे हिसाब से Realme 7 Pro number 1 पे इसीलिए है कि इसके अंदर में फीचर्स की भरमार है। 6.4 इंच का स्क्रीन साइज है, अगर आप गेमर्स हैं तो हो सकता है आपको उतना मज़ा नहीं आएगा। और इसके अंदर मैं एक खास बात और बताता हूँ कि 60 हर्ट्ज का इसके अंदर में रिफ्रेश मिलता है, जो गेमर के हिसाब से सही नहीं है। लेकिन अगर आप जनरल पर्पस ओवरऑल मतलब एक फ़ोन लेना चाहते हैं जो लुक वाइज में, Design में, Display में बहुत अच्छा लगे, मतलब कहीं भी आप शो ऑफ कर सकते हैं, तो मुझे लगता है Realme 7 Pro आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा। इसीलिए मैंने इसको रखा है नंबर 1 पोजीशन पे। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताना। और इसके अलावा मैं बहुत सारी वीडियो भी लेकर आ रहा हूँ इसी तरह कंपैरिजन, चूंकि फेस्टिवल सीजन स्टार्ट होने वाले हैं, बहुत सारी कंफ्यूजन है और बहुत सारे पॉकेट में पैसे लोगों ने बचा के रखे हुए हैं परचेज करने के लिए, तो मैं आप लोगों की सारी कंफ्यूजन दूर करूंगा। तो जल्दी जल्दी मैं वीडियो लेकर आऊँगा कंपैरिजन इस, इसी तरह की। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं लेता हूँ विदा। आप अपना ध्यान रखें, स्टे सेफ स्टे हैप्पी, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।